आदाब, thestraightline में आपका स्वागत है। covid 19 Coronavirus, एक तरफ पूरा विश्व इस महामारी से लड़ रहा है और दूसरी तरफ भारत हमारा देश इस महामारी के खिलाफ एक जंग छेड़ा हुआ है। Jammu कश्मीर जो Coronavirus से आज हर तरफ से लड़ रहा है, कल एक प्रेस रिलीज जारी करके तीन जोन्स का इन्होंने हवाला दिया हुआ है, रेड जोन, ऑरेंज जोन और ग्रीन जोन। आज ग्रीन जोन के एक ज़िले में, डोडा डिस्ट्रिक्ट में हम हैं और हम मुलाकात करेंगे आज DC Doda डॉक्टर सागर डी Doifode से। हम जानेंगे कि Coronavirus को इस डिस्ट्रिक्ट से, ख़ास तौर पे डोडा डिस्ट्रिक्ट से किस तरीके से बचाया गया है और किस तरीके से इन्होंने प्रशासन के साथ मिलके इस डिस्ट्रिक्ट में एक भी केस रिपोर्ट नहीं होने दिया है। तो आ, सर आपका स्वागत है thestraightline में।
गुड मॉर्निंग।
सर मेरा पहला प्रश्न आपसे यह है कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दिल्ली से ये ऐलान किया कि चौदह दिन का लॉकडाउन होगा, पहले दिन आपके दिमाग में ऐसा क्या विचार आया, कौन सा ऐसा विचार आया कि आप पहले वो काम करें?
अ, नहीं, फ्रैंकली मैं आपको बताता चलूँ कि जो भी डायरेक्शंस गवर्नमेंट ऑफ J&K की तरफ से आई थी और यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से आई थी, वो डायरेक्शंस ऑनेस्टली इम्प्लीमेंट करना वो एक फ़र्ज़ होता है मुझे लगता है एडमिनिस्ट्रेशन का। तो उसी पे हमने फोकस किया। जो लॉकडाउन मेजर्स जो डिक्लेयर हुए थे उसके जितने भी पैरामीटर्स थे, जो एस ओ पीज़ थे, जो इंटरनल लॉकडाउन की जो उसमें हिदायतें दी गई थी, गाइडलाइंस थी, या फिर इंटर डिस्ट्रिक्ट मूवमेंट के बारे में जो गाइडलाइंस थी, उसको हमने बहुत ही ऑनेस्टली इम्प्लीमेंट करना शुरू किया था फर्स्ट डे से बहुत ज़्यादा। और जो भी उसके लिए जो लीगल सेटअप होता है, जो रूटीन में हम लोग करते हैं, सेक्शन 144 रिलेटेड कुछ रूटीन सेटअप होता है, डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट के प्रोविजंस इन्वोक करना होता है, एपिडेमिक एक्ट जो होता है उसके प्रोविजंस इन्वोक करना ज़रूरी होता है। तो वो सारी चीज़ें जो है वो इमीडिएटली जो एज पर डायरेक्शंस हमने लेना यहाँ पे डोडा में शुरू किया था।
सर मेरा आपसे एक और प्रश्न है कि जिस तरीके से असर को, असर को जिस तरीके से आपने संभाला है, वो एक ऐसा पॉइंट आपने डेवलप किया है, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि वो ख्याल कैसे आया आपको? बिकॉज असर के बाद खलैनी भी था, बहुत सारी ऐसी जगहें थे जहां पे आप पॉइंट बना सकते थे, लेकिन असर को ही क्यों आपने चुना?
ये अब मैं आपको बताता चलूँ कि जोग्राफिकली अगर हम देखेंगे तो डोडा जो है वो हमारा वेल जोग्राफिकली ही प्रोटेक्टेड है फर्स्ट लेवल तक। तो इसीलिए थैंकफुली वेदर भी बिकॉज स्नोफॉल बहुत थे तो बाकी हमारे एंट्री पॉइंट्स अभी भी ब्लॉक्ड है, जैसे हिमाचल के साथ जो हमारा एंट्री पॉइंट है वो अभी भी बर्फ़ की वजह से ब्लॉक्ड है।
हमने फिर ये फोकस किया कि हमने हमने कहा कि एंट्री पॉइंट्स हमारे बड़े लिमिटेड है। उन एंट्री पॉइंट्स को अगर हम रिलीजियसली गार्ड करते हैं, अगर उसको कंट्रोल करते हैं, तो हम कई हद तक कई मतलब इसको एंट्री करने से इस एपिडेमिक को रोक सकते हैं। इसीलिए हमने फोकस किया था कि हमारा जो एकमेव एंट्री पॉइंट है, जो असर और उस पूरे स्पैन में है, उसको गार्ड करना ज़रूरी है। इसीलिए हमने जो है पहले 9 किलोमीटर में लगाया हुआ था, वहाँ पे हमने देखा, लेकिन फिर कन्वीनियंस देखा, क्योंकि आप जानते हैं कि बहुत सारी मशीनरी को मोबिलाइज करना पड़ता है। पुलिस जो है उनका उसका कंफर्ट वहाँ पे देखना चाहिए कि वहाँ पे वो लोकेटेड है, वो ऑलरेडी उनका नाका जो है था असर में पहले प्लेस था। एसएसबी हमने एडिशनल सपोर्ट पुलिस के लिए लगाया हुआ था, तो उनकी भी जो है वो लॉजिस्टिक्स देखना था। ये पूरी सारी विचारों को ध्यान में रखते हुए हमने असर में पॉइंट रखा हुआ था, ताकि उसको मेंटेन करना और उसको गार्ड करना और जो है बाकी हमारे जो वहाँ पे स्टाफ रहता है, हेल्थ डिपार्टमेंट का स्टाफ वहाँ पे पोस्ट है, तो ये सारे इंफ्रास्ट्रक्चर और सारी चीज़ों को देखते हुए हमने वो पॉइंट जो है वो चुना हुआ था।
तो दूसरा मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि हमें इंफॉर्मेशन मिली कि जो डीसैनिटाइजेशन टनल आपने वहाँ पे बनाया, उस टनल की एक कहानी है कि वो 16 घंटे में बनाया गया है और उसके बाद उसको चलाने का मतलब, क्योंकि मैं पूरे इस Jammu प्रोविंस में घूमा, मुझे किसी भी डिस्ट्रिक्ट के एंट्री पॉइंट पे डीसैनिटाइजेशन टनल नहीं मिला, तो ये आइडिया कहाँ से आया?
देखिए, अब ऐसे है कि आप जानते हैं कि covid 19 ये एक नया हमारे पास एक चैलेंज है और इस चैलेंज को डील करने के लिए हर ज़िला अपना अपना इनोवेशन जो है यूज़ कर रहा है। जो आपको लगता है कि अगर किसी चीज़ को पुटअप करना चाहिए तो हर कोई इसमें इनिशिएटिव ले रहा है और हमें भी ऐसा लगा कि कोई भी स्टोन जो है वो अनटर्न नहीं रखना चाहिए कि अगर हमारे पास में, क्योंकि अभी बहुत सारे स्टडीज़ है, हमें पता नहीं एग्जैक्टली कि एग्जैक्टली जो है ट्रांसमिशन किस तरीके से हो सकता है, चाहे वो आप जानते हैं कि सरफेसेस भी जो बताया गया है कि वायरस रह सकता है, तो इसीलिए हमने कोशिश की कि जब वहाँ से व्हीकल्स गुजरते हैं, क्योंकि एक ही पॉइंट है, उस एक पॉइंट को हम कितना एन स्ट्रेंथन कर सकते हैं, उसको कितना फोर्टिफाई कर सकते हैं, उतनी हमारी जो है वो सेफ्टी सिक्योरिटी बढ़ती रहेगी। इसीलिए फिर हमने जो है वो अल्टीमेटली डिसीजन उसमें लिया क्योंकि बहुत सारे पैसेंजर व्हीकल्स, आप जानते हैं कि दो ज़िले की एंट्री यहाँ पे है, तो तकरीबन डेढ़ सौ से दो सौ पैसेंजर व्हीकल्स जो है वो, I am sorry, जो एसेंशियल की व्हीकल्स है वो गुजरते हैं, ट्रक गुजरते हैं, बड़े बड़े सप्लाईज के चीज़ें गुजरती हैं, तो इसीलिए कहीं ना कहीं एक वो जो एक शक की सुई कम करने के लिए फिर हमने इमीडिएटली उसको वहाँ पे प्लेस किया। उसी के साथ साथ हमने ये भी इंश्योर किया कि जो ड्राइवर्स हमारे आते हैं, अब रिसेंट मोस्ट हमने उसमें किया कि आ, आ, हर ड्राइवर जो वहाँ पे आता है, आ, क्योंकि ऐसी डायरेक्शंस यूटी गवर्नमेंट की तरफ से भी है और वैसे भी अगर आप देखा जाए तो ड्राइवर्स ऐसी एक जनरली होते हैं कि बहुत जगहों पे जाते हैं, तो हमें पता नहीं होता है कि जनरली कहाँ पे गए हैं, कौन से एरिया से वो आ रहे हैं, इसलिए उनके भी सैंपल्स उठाने का काम जो है वो असर में पिछले दो दिन से शुरू हुआ है और आगे आने वाले दिनों में इंश्योर करें कि हर एंट्री पॉइंट पे हर कोई बंदा जो आता है उसका सैंपल वहाँ पे उठाया जाए, ताकि वो गुंजाइश हम लोग जो है वो कंट्रोल कर पाए वहाँ पे।
सर, दूसरा ये ये सवाल तो बहुत ही अहम है कि जितने भी वीवीआईपीज, जो हमारे तक खबर है कि वीवीआईपीज और वीआईपी जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आते थे तो कोई रुकावट नहीं होती थी। तो यहाँ पे देखा गया कि डोडा में कि आपने बहुत ही मतलब एक सख्ती का जो है एक वो रवैया इख्तियार किया और किस तरीके से आपने वो प्रेशर जो है अपने ऊपर जो आ रहा था, क्योंकि कुछ वीआईपीज़, कुछ वीवीआईपीज़ असर जब पहुँचे तो वहाँ से उनको वापस जाना पड़ा और वहाँ पे प्रॉपर जो नॉर्म्स थे उनको फॉलो करना पड़ा, तो वो प्रेशर कैसे आपने कंटेन किया?
नहीं, मैं आपको बताता चलूँ कि गवर्नमेंट की डायरेक्शंस, गवर्नमेंट ऑफ J&K की क्लियर कट डायरेक्शंस पहले दिन से इसमें थी कि इसमें आ, कोई भी हम जो है वो लूप होल नहीं रख सकते, फेवरेटिज्म नहीं रख सकते, क्योंकि जाहिर सी बात है कि everybody is equally prone to the infection. ऐसा कोई इसमें कम कोई ज़्यादा ऐसा नहीं होता है। इसीलिए अगर हम इसमें अगर मान लीजिए कि अगर कुछ ये रखेंगे, कुछ पिक एंड चूज़ रखेंगे, तो इम्प्लीमेंटेशन करना बड़ा मुश्किल होता है। अथॉरिटीज़ जो ग्राउंड पे होती है, जो वहाँ पे स्टाफ होता है, उनको भी अगर हम डिफरेंशियल हमेशा डायरेक्शन दे देते तो वो भी कई बार ऐसा हो जाता है कि कंफ्यूज हो सकते हैं। इसलिए हमने बड़ा ही स्ट्रिक्टली वहाँ पे बता दिया था, जो भी गाइडलाइंस है, पासेस इशूइंग अथॉरिटी के बारे में उनको बताया गया था कि इस चीज़ के लिए इंट्रा डिस्ट्रिक्ट मूवमेंट के लिए ये अथॉरिटी है, इस अथॉरिटी से पास आएगा तभी आपको छोड़ना है। इनफैक्ट मैंने उनको क्लियर यहाँ तक बताया था कि यहाँ तक मैं भी अगर खुद क्रॉस करूँगा अगर असर नाके को, तो I will also cross with a pass, I will not cross without a pass. तो इसकी वजह से जो है वो इम्प्लीमेंटिंग करना जो है पुलिस को और बाकी फोर्सेस को, एडमिनिस्ट्रेशन को और हेल्थ को, इन सबको आसान पड़ जाता है। तो मुझे लगता है कि बाय एंड लार्ज भी जो लोग जहाँ पे भी आए, जो भी रिस्पॉन्सिबल पर्सन थे, उनको जब हमने ये बताया कि ऐसे ऐसे गाइडलाइंस हैं, तो they have been also very cooperative in that, ऐसी कोई बात नहीं है।
अब क्वारंटाइन की बात करेंगे, क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ की बात करेंगे, जैसे कि केंद्र सरकार ने भी और राज्य सरकार ने भी एक नोटिस जारी किया है जिसमें कि माइग्रेंट लेबर, स्टूडेंट्स और जो स्टैंडर्ड पैसेंजर्स हैं उनके लिए जो है अब एक पोर्टल लॉन्च किया गया है। और हमें जहाँ तक खबर है कि 8000 से ज़्यादा जो लेबर और स्टूडेंट्स वगैरह हैं बाहर डोडा में, डोडा के, वो आने वाले हैं, तो उनके लिए क्या तैयारियां हैं? क्वारंटाइन सेंटर्स कितने हैं डोडा में, कितनी कैपेसिटी है, क्या वो 8000 या 5000 जितने भी लोग हैं क्या उनका अकोमोडेट किया जा सकता है और सैंपलिंग कैसे होगी, कितनी हमारे पास मैन पावर है डोडा में?
टोटल आप जानते हैं कि क्वारंटाइन जो हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव क्वारंटाइन टाइप होते हैं उसकी अलग अलग क्लासिफिकेशन है। एक बेसिक जो होता है वो एडमिनिस्ट्रेटिव क्वारंटाइन होता है, जिसमें हम असिम्टोमेटिक पेशेंट जो होते हैं या फिर जो प्रोबेबल इन्फेक्शन भी नहीं है उनको प्रिलिमिनरी लेवल पे हमें स्क्रीनिंग करना है इसलिए रखते हैं। एक होता है, आप जानते हैं कि covid केयर सेंटर होता है जो सिम्टोमेटिक थोड़ा सा केसेस के लिए होता है, फिर covid हेल्थ केयर सेंटर होता है, फिर covid हॉस्पिटल होता है। ऐसे अलग अलग लेवल्स पे हमारी अलग अलग कैपेसिटीज़ ऑब्वियसली है। टोटल मिला के ज़िले की कैपेसिटी तकरीबन पाँच हज़ार के आसपास अभी है, जिसमें अलग अलग क्वारंटाइन्स में हम लोगों को रख सकते हैं। इसके लिए कई सारे हॉस्पिटल्स में, स्कूल्स में, प्राइवेट बिल्डिंग्स में, होटल्स में इंतजाम किए गए हैं। तकरीबन 61 ऐसे लोकेशंस हैं जहाँ पे अलग अलग हमारे क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ हैं।
चार सौ से लेके पचास तक अलग अलग क्वारंटाइन कैपेसिटीज़ की कैपेसिटीज़ हैं उनकी, जैसे डिग्री कॉलेज डोडा है, चार सौ की कैपेसिटी है, कुछ क्वारंटाइन सेंटर्स पचास की कैपेसिटी है। आ, तो ऐसे अलग अलग सेंटर्स ऑलरेडी तैयार है, उनके पास उनकी जो ग्रेडिंग है उसके हिसाब से फैसिलिटीज़ ऑलरेडी तैयार है। किसी को बेडिंग देना है, किसी को बेडिंग प्लस कॉट देना है, किसी को मेडिकल फैसिलिटीज़ भी देनी है, वेंटिलेटर्स भी देना है। तो कुल मिला के पाँच हज़ार के आसपास हैं। अभी आप जैसे जान रहे हैं कि, कि एसओपी के तहत जो भी रजिस्ट्रेशन करना है कंसर्न्ड नोडल ऑफिसर के पास, उनके अप्रूवल के बाद जो है वो वहीं से हमारे पास जो है वो लेबर्स का इनफ्लो बढ़ रहा है। आप जानते हैं कि पहले लेवल पे टेस्टिंग जो है वो उनकी उधम, पहले कठुआ में उनका रजिस्ट्रेशन हो रहा है, फिर उनका टेस्टिंग जो है वो उधमपुर में हो रहा है, उसके बाद में वहाँ पे डिस्पैच हो रहे हैं। आज तक पिछले तीन चार दिनों में हज़ार के आसपास लोग हमारे पास आ चुके हैं, वो अलग अलग क्वारंटाइन फैसिलिटीज़ में है। मोस्टली हमारा जो लॉट है जो बाहर से आ रहा है वो गंदो और ठाटरी का है। उनके कंफर्ट को ध्यान में रखते हुए हमने कोशिश की है कि उनको गंदो और ठाटरी में ही प्लेस किया जाए, क्योंकि घर के नज़दीक अगर रहेंगे तो लोगों का थोड़ा सा उनको फैसिलिटेट हो सकता है, लेकिन रहेंगे वो एडमिनिस्ट्रेटिव क्वारंटाइन में। जब उनके टेस्ट रिजल्ट नेगेटिव आ जाएंगे तब उनको डिस्पैच भी किया जा रहा है। तो आज कल हमने तकरीबन चालीस लोगों को डिस्पैच कर दिया। आज भी जैसे जैसे हमें लगेगा कि उनके रिजल्ट आ गए हैं नेगेटिव, उनको डिस्पैच कर दिया जाएगा।
दूसरा मैंने जो यहाँ पे डोडा में ख़ास तौर पे आपने जो टेलर्स वगैरह हैं उनको जिस तरीके से इस्तेमाल किया, मास्क बनवाए, और उसके बाद मैंने सुना है कि लोगों को आपने फ्री ऑफ कॉस्ट वो मास्क दिए हुए हैं लगाने के लिए। दूसरी इसके साथ ही जुड़ी हुई बात यह है कि रमज़ान का महीना चल रहा है और तरावी जो कंपल्शंस होती हैं नमाज में, खासकर मुस्लिम्स के लिए, वो कैसे आपने टैकल किया है, लोगों को किस तरीके से समझाया, किस तरीके से लोगों से बात करी कि वो घर में ही वो सारा जो रसूमात जो है वो अंजाम करें, और उस उसमें कोई दिक्कत आई आपको या उसमें से जो कॉपरेशन है लोगों का ख़ासतौर पर डोडा ज़िले का, वो कैसा रहा?
मैं आपको स्पेशली ये चीज़ जो है यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि पिछले तकरीबन डेढ़ साल से मैं यहाँ पे हूँ, अलग अलग चैलेंजेस हमारे पास में आए, लेकिन जब भी हमारी कोई भी गवर्नमेंट डायरेक्शंस को फॉलो करना होता है तो हमें हंड्रेड परसेंट नहीं, उससे ज़्यादा कोऑपरेशन जो है वो डोडा के लोगों से मिलता है। मैं आपके माध्यम से एक बार और लोगों को शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने हर पल जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन का साथ दिया, एडमिनिस्ट्रेशन के साथ खड़े रहे। जो भी डायरेक्शंस थे वो एक सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव डायरेक्शंस को नहीं देखते हुए, एक सामाजिक, एक सोशल डायरेक्शंस को देखते हुए उन्होंने हर चीज़ को फॉलो किया। और उसी की वजह से आज अगर हम कहीं पे ये रिस्ट्रिक्ट करने में अगर कामयाब हुए हैं तो एक सोशल उस नेटवर्किंग की वजह से हम लोग आज भी जो है वो सेफ है इस चीज़ से। मुझे पूरी आशा है कि आने वाले दिनों में भी हम इस जो डायरेक्शंस है गवर्नमेंट की उसको फॉलो करने में हमेशा हम आगे रहेंगे। आ, दो चीज़ों के बारे में आपने जो जिक्र किया, एक तो लॉकडाउन के बारे में, उसका इम्प्लीमेंटेशन हंड्रेड परसेंट डोडा में रहा। डोडा में, भद्रवाह में, सारे इलाकों में जो है वो कहीं पे भी अनटूवर्ड इंसिडेंसेस, गैदरिंग्स हमारे पास इलीगल नहीं हुए। लोगों ने भी बहुत कॉपरेट किया विद रिस्पेक्ट टू मूवमेंट भी बड़े रिस्ट्रिक्शंस हमारे पास रहे, लेकिन ऐसी कोई जो है वो अनटूवर्ड या फिर अनडिजायर्ड मूवमेंट नहीं हुई। उसी के साथ साथ जो अब होली रमज़ान की बात चल रही है, जो अभी जो रमज़ान चल रहा है, उसमें हमने इंश्योर किया कि डिस्ट्रिक्ट किचन जो हमारा एस्टैब्लिश ऑलरेडी है।
दो चीज़ें इसमें हैं कि जो हमारे पास लोग हैं उनका ख्याल रखना बड़ा ज़रूरी है, तो उसके लिए डिस्ट्रिक्ट किचन को ऑलरेडी हिदायत दे दी गई थी कि इनकी जो जो सहरी होती है या फिर इफ्तार का टाइम होता है उसके टाइम पे भी आप जो है वो मुस्तैद रहेंगे, तो उसके हिसाब से उनके कोरिलेशन बड़े अच्छी तरह से चल रहा है। स्टाफ आप कभी भी डिस्ट्रिक्ट किचन में जाकेंगे तो रात में जो है वो एक बजे दो लोग, दो बजे लोग वहाँ पे पहुँच के जो है वो सारी चीज़ें वहाँ पे मुकम्मल करते हैं। उसी के साथ साथ जो रिलीजियस लीडर्स की मैं बात करूँगा कि बड़ा ही उनकी तरफ से सहयोग हमें मिला। पहले टाइम से जब लॉकडाउन का जो इनिशियल पीरियड था उसमें भी उसमें भी जो हमारे रिलीजियस लीडर्स थे, चाहे वो सीरत कमेटी के हमारे लीडर्स होंगे या फिर बाकी जो है वो अलग अलग मस्जिद के इमाम्स वगैरह होंगे, उन सबको जो है हमने एक बार डिस्कस भी की थी सारी सारी चीज़ें। तो उनकी तरफ से भी जो है लोगों को बताने की बात जो है वो वो बहुत इफ़ेक्टिव रही, बहुत इफ़ेक्टिवली उन्होंने लोगों को बताया। कई बार जो है वो डिक्लेरेशंस भी उसके बारे में हुई, तो उसकी वजह से जो है वो कहीं पे भी हमें अनटूवर्ड इंसिडेंट नहीं हुआ।
दूसरा मैं पूछना चाहता हूँ, ये डोडा के लोगों का ही एक सवाल है, वो ये कहते हैं कि बच्चों का जिस तरीके से जो है स्टडी सफ़र कर रही है अभी, ख़ासतौर पे कॉलेज वो सफ़र कर रही हैं, तो उसमें मैंने सुना है कि यहाँ पे जो है ऑनलाइन इनिशिएटिव्स बहुत सारे कॉलेजेस ने भी लिया हुआ है, स्कूल्स ने भी लिया हुआ है, तो आपकी तरफ से उनको क्या सपोर्ट मिली है, बस वो जानना चाहते थे।
मैं थोड़ा सा एक ऑनेस्टली एक्सेप्ट करना चाहूँगा कि अभी क्योंकि हम ये covid नाइन्टीन से डील करने में बिजी थे, तो जितना हमने ऑनलाइन लर्निंग के बारे में करना चाहिए था उतना नहीं किया। There are many things that can be done more, but I am sure कि आने वाले अभी हफ्ता है, क्योंकि अब थोड़ा सा हम बाकी चीज़ों की तरफ, पहले फेज़ में हमने ये किया कि मोस्टली हमारी जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती है, नरेगा की एक्टिविटीज़ या फिर बाकी एक्टिविटीज़, उस पर फोकस किया, उसको रेगुलराइज लाने का फोकस किया। एग्रीकल्चर की एक्टिविटीज़, क्योंकि सोइंग सीजन चल रहा था, तो उसको लाइन पे लाने का काम जो है वो पिछले हफ्ते दस दिन में हमारे पास हो रहा था। लेकिन अब आपके माध्यम से मैं ये भी बताना चाहूँगा, आने वाले वीक में हम इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करेंगे कि बच्चों की स्टडीज़ और वो कैसे ऑनलाइन और रेगुलराइज लाई जा सकती है।
सर, दूसरा, covid 19 को टैकल करने के लिए पूरी एडमिनिस्ट्रेशन इसी में जुड़ी हुई है, लेकिन उसके अलावा जो डेवलपमेंटल वर्क्स हैं, जो आपके रूटीन वर्क्स होते हैं, क्या उसमें कोई बाधा आई, कोई रुकावट आई है, या वो उसी पेस से चल रहे हैं या उसकी पेस थोड़ी कम हुई है?
नहीं, पहले फेज़ में तो आप जानते हैं कि सारी एक्टिविटीज़ हमने क्लोज डाउन की थी, लेकिन उसके बाद में जो गवर्नमेंट की डायरेक्शंस आई उसके तहत आ, जो इंजीनियरिंग वर्क्स है उनके इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट जो है उनको शुरू करना भी ज़रूरी है। नरेगा के वर्क, क्योंकि आप जानते हैं कि वो डायरेक्टली लोगों की आ, जो है वो सबसिस्टेंस से लिंक करता है, एग्रीकल्चर के काम सबसे लिंक करता है, तो एग्रीकल्चर के काम जो है वो हंड्रेड परसेंट शुरू करने की डायरेक्शन दे दी गई है, उसमें कोई बाधा अभी फ़िलहाल है नहीं। नरेगा के काम भी पिकअप करना शुरू कर दिया है, उसमें भी कोई रोकथाम नहीं है, immediately that has to प्रोग्रेस्ड। हाँ, अलबत्ता जो प्राइवेट कंस्ट्रक्शन के वर्क्स है उस पर जो है वो अभी तक उतना पिकअप करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो लो प्रायोरिटी वर्क्स है। जो गवर्नमेंट के इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स है, ब्रिजेस होंगे, रोड्स होंगे, पीएमजीएसवाई के रोड्स होंगे, उनको भी पूरी तरीके से शुरू करने के लिए ऑलरेडी तकरीबन दस सात आठ दिन पहले जो है वो उस पर परमिशन सबको जारी कर दी है, मोबिलाइजेशन उनका शुरू है और मुझे लगता है कि इस आने वाले वीक में जो है वो कई सारी चीज़ें रेगुलराइज हो जाएंगी।
तो आखिरी मैसेज डोडा के वासियों के लिए, और ख़ासतौर पर आप रियासी से यहाँ ट्रांसफ़र हुए थे, तो रियासी वासियों के लिए भी और पूरे Jammu कश्मीर, पूरे भारत के लिए आपको कोई मैसेज, खासकर covid 19 से लड़ने के लिए?
मैं सिर्फ डोडा डोडा के लोगों के लिए बहुत एक आत्मीयता के साथ मैसेज देना चाहता हूँ कि पहले तो मैं आपका पूरी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से शुक्रगुजार करना करता हूँ। हम एक समाज है, एक सोसाइटी है और जैसा मैंने कहा कि आज तक जो है वो हमने बड़ा इफेक्टिवली इस चीज़ को डील किया हुआ है। आप सभी जो है वो वैसे ही सरकार के सारे नियमों का पालन करें, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें, एक दूसरे की हेल्प करें। अगर आपको लगता है कि कोई इंसान जो है वो प्रॉब्लम में है, कई सारे लेबर्स हमारे पास यहाँ पे थे, अगर उनको लगता है तो उनकी भी हेल्प आप करें। सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करें, अननेसेसरली बाहर आप ना पड़े और घर में रह के आप सेफ रहें। मुझे पूरी आशा है कि आने वाले दिनों में हम इस चीज़ से बाहर उभर के आएंगे।
तो ये थे DC Doda. Straight line में इन्होंने बिल्कुल सीधी बात बोली है और लोगों से भी आग्रह किया है कि सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करें और एसओपी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने और गवर्नमेंट ऑफ Jammu कश्मीर ने दिया हुआ है उसको उसका पालन करें और covid 19 से बच के रहें। और हमें आशा है, हमें पूरी उम्मीद है कि डोडा ग्रीन जोन में ही रहेगा और आने वाले वक्त में यहाँ कोई covid 19 का केस पॉजिटिव नहीं आएगा। और दीजिए इजाज़त, आगे भी मिलते रहेंगे और ऐसी हस्तियों से आपकी मुलाकात करते रहेंगे। Thank you.